वेलंटाइन डे पर रिलीज हुई पुरानी रोमेंटिक फिल्मों की लिस्ट खुशी में नाचते हुए दिखे फेंस रनवीर कपूर और दिपिका पदुकून की 2013 में आई ये जवानी है दिवानी ने पिछले कुछ सालों में एक पंथ का दर्जा हासिल किया है इसी बात को ध्यान में रखते हुए इस फिल्म को वेलंटाइन डे वीक पर पीवियार राइनोक्स द्वारा दुबारा रिलीज किया गया है बले फिल्म दस साल पहले रिलीज हुई थी लेकिन दुबारा रिलीज पर दर्शकों की प्रतिकिरिया काफी हैरान करने वाली है पूरी तरह से अनुभा और समुदाय को देखने पर क्रेंदित हो गया जिन फिल्मों ने दर्शकों के लिए काम किया है वे सभी उमीदों से बढ़कर रही हैं और जो फिल्में दर्शकों को जाहित करने में कामयाब नहीं रही हैं वे बुरी तरह असफल भी रही हैं पिछले कुछ वर्सों में कई क्लासिक फिल्में दुबारा रिलीज हुई है और समुदाय दुबारा देखे जाने के कारण उन्हें दर्शकों से बहुत अच्छा रियक्शन भी मिला है जब इतने सालों से किसी फिल्म को पसंद करने वाले लोगों का एक समुद बड़े परदे पर फिर से इसका आनन्द लेने के लिए एक साथ बैठता है तो रियक्शन जादू होनी चाहिए ऐसा पिछले साल हुआ था जब वी मेड दोबारा रिलीज हुई थी अब वाई जे एजडी के साथ इसे रिलीज किया जा रहा है पीबियार आइनोक्स जैसी रास्ट सिनेमा स्रिंखला ने इस कोड को शांदार तरीके से क्रैक किया और उमीद है कि आने वाले वर्सों में भी काम करना जारी रखेगा सिर्फ वाई जे एजडी ही नहीं बलके वैलेंटाइन डे वीक मनाने के लिए पूरे भारत में पीबियार आइनोक्स द्वारा कुल 22 फेमस रोमेंटिक फिल्में फिर से रिलीज की गई है इस लिस्ट में जव्य में दिलवाले दिलहन्या ले जाएंगे वी जारा मुहबते सोनू के टीटू की स्वीटी तुझूटी मैं मकार प्यार का पंच नामा एक और दो और देदे प्यार जैसी फिल्में शामिल है इसके साथ ही छेत्रे फिल्में भी दुबारा रिलीज हु झाल